हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल cooking Mukhiya पर। आज हम बनाएँगे बिल्कुल आसान तरीके से ये मिठाई। ये बिना मिल्क पाउडर, बिना चाशनी के हम बनाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। यहाँ पे हमने एक पैन लिया है और इसमें हमने एक गिलास फुल क्रीम दूध लिया है, इसे हमने डाल दिया है और इसे हम अच्छे से खौला लेंगे। आधा होने तक इसे हम इसके किनारे छुड़ाते हुए इसे हम पका लेंगे। यहाँ पे हमने एक ग्राइंडर जार लिया है, इसमें हमने 200 ग्राम पनीर को इस तरह से क्रम्बल करके डाल दिया है और चीनी डाल देंगे। चीनी अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा आप ले सकते हो। इसमें हमने दो चम्मच काजू पाउडर डाला है, आप इसकी जगह डेसिकेटेड कोकोनट भी डाल सकते हो। अब इसे हम पीस लेंगे। तो देखिए इस तरह से बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बन गया है। देखिए दूध इस तरह से हमने इसको खौला के आधा कर लिया है। ये एक कप दूध बचा है, इसके किनारे छुड़ाते हुए इसी तरह से हमने पका लिया है। अब इसमें हमने जो पेस्ट पीसा था ना, उसको हम डाल देंगे। इसे कंटिन्यू चलाना है, इसे छोड़ना बिल्कुल नहीं है। अभी गैस की फ्लेम हमने मीडियम रखी है। इस तरह से अगर आप मिठाई बनाएँगे तो बहुत कम समय में बन के तैयार हो जाएगी। ये कम समय में बन जाती है, इसका टेस्ट बहुत औसम है। यहाँ पे हमने एक चम्मच घी लिया है, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमने फूड कलर लिया है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है और इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए थोड़ा थोड़ा पैन छोड़ने लगा है। अगर आपको मेरे वीडियो थोड़े से भी अच्छे लगते हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। तो देखिए इस तरह से ये पैन छोड़ने लगा है। तो ये हमारा मिठाई का मिक्सचर तैयार हो गया है और ठंडा होने पे और भी थिक हो जाएगा। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं प्लेट में। अब इसका हम इस तरह से रोल बना लेंगे और आप कोई भी शेप दे सकते हो इसमें। हम इस तरह से ट्रायंगल का शेप देने की कोशिश कर रहे हैं। इस तरह से सिल्वर फॉइल में हम रैप करके फ्रिज में रख देंगे बीस से पच्चीस मिनट के लिए। देखिए इस तरह से तैयार हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। आपको काटने से ही पता चल रहा होगा कि ये कितना सॉफ्ट बना है। देखिए ना इसमें हमने मिल्क पाउडर डाला है, ना हमने इसमें चाशनी का कोई झंझट है। ये कितने आसानी से हमारी मिठाई बनकर तैयार हो गई है। जब आपका मन करे तब ये मिठाई बनाकर खा सकते हैं। देखिए देखने से ही पता चल रहा कितना सॉफ्ट बनी है हमारी मिठाई। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching, take care, bye.